नमस्कार, Manu Delsaria classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे मुगल काल। मुगल काल से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को हम देखेंगे। इसमें अपना पहला क्वेश्चन है कि 1526 ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी? तो बाबर ने परास्त किया था लोदी वंश को। नेक्स्ट आता है कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? तो पानीपत का प्रथम युद्ध होता है 21 अप्रैल 1526 को। नेक्स्ट आता है कि बाबर ने प्रसिद्ध तुलुगमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया था? तो इस नीति का प्रयोग किया था बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में। नेक्स्ट आता है कि किस युद्ध में जितने जीतने के उपरांत बाबर ने खजाने का मुंह अमीरों, सगे संबंधियों आदि के लिए खोल दिए और इस उदारता के लिए उसे कलंदर की उपाधि दी गई। तो कलंदर की उपाधि दी गई थी। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 1526 और इसमें बाबर की जीत हुई थी। इस वजह से उनको उनको क्या मिली? कलंदर की उपाधि मिली थी। भारत में ग्रांड ट्रंक रोड बनवाई गई थी शेरशाह सूरी ने। नेक्स्ट है कि गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण करवाया था? तब गुजरात में अकबर ने जब विजय प्राप्त की थी तो उन्होंने निर्माण करवाया था बुलंद दरवाजे का। आईन ए अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति किसके द्वारा लिखी गई है? तो आईन ए अकबरी लिखी गई थी अब्दुल फजल के द्वारा। पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 नवंबर 1556 किसके बीच हुई थी? तो अकबर और हेमू के मध्य हुई थी। दीन ए इलाही नामक नया धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो दीन ए इलाही चलाया था अकबर ने। प्रसिद्ध मुस्लिम शासक शासिका चांद बीबी जिसने बराबर के अक, बराबर को अकबर को सौंपा किस राज्य से संबंधित थी? तो मुस्लिम शासिका जो चांद बीबी है वो अहमदनगर से संबंधित थी। मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया था? तो मनसबदारी चलाई थी अकबर ने। अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में था? तो तानसेन थे अकबर के दरबार में। मुगल काल की राजभाषा कौन सी थी? तो मुगल काल की राजभाषा थी फारसी। सती प्रथा की भर्त्सना करने वाले मुगल सम्राट थे अकबर। नेक्स्ट है कि किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी थी? तो पानीपत का प्रथम युद्ध। मुगल चित्रकारी किसके शासनकाल में पराकाष्ठा या फिर चरमोत्कर्ष पर प्राप्त किया था? तो चित्रकारी का शासनकाल था जहांगीर का काल। किसने अकबर की जीवन कथा लिखी थी? तो अब्दुल फजल ने लिखी थी अकबर की जीवन कथा। किस मुगल शासक ने भारत की वनस्पतियों और प्राणी जगत, ऋतुओं और फलों का विशद विवरण अपनी दे नंदिनी यानी डायरी में दिया है? तो उनका नाम है बाबर। शेरशाह की महानता का द्योतक क्या है? उनका प्रशासनिक सुधार। हुमायूं नामा किसने लिखा था? तो हुमायूं नामा लिखा था गुलबदन बेगम ने। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अकबर के शासन में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था, वह किस नाम से जाना जाता है? तो महाभारत का फारसी में अनुवाद है वो रज़मनामा से जाना जाता है।
किस मुगल सम्राट ने सैयद भाइयों को गिराया? तो मोहम्मद शाह ने। कौन अंतिम मुगल सम्राट थे? तो बहादुर शाह सेकंड, वो अंतिम मुगल सम्राट थे। अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? तो टोडरमल। नेक्स्ट है कि अकबर के द्वारा बनवाए गए उपासना भवन या फिर पूजा गृह का क्या नाम था? तो आंसर है इबादत खाना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो अकबर के शासनकाल में। नेक्स्ट आता है कि रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासनकाल से संबंधित थे? तो वे अकबर के शासनकाल से संबंधित थे। नेक्स्ट है कि किस युद्ध में बाबर ने जिहाद यानी धर्म युद्ध का नारा दिया, तमगा नामक का कर को समाप्त किया और युद्ध जीतने के उपरांत गाजी यानी धर्म योद्धा की उपाधि धारण की? तो खानवा के युद्ध के बाद में। मुबैयान नामक पद शैली के जन्मदाता बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी है? तो तुजुक ए बाबरी लिखी गई है तुर्की में। बाबर मूल रूप से कहाँ का शासक था? तो फरगना के शासक थे। बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करने वालों में से कौन सा शामिल नहीं था? तो चंदेरी का शासक मेदिनी राय। नेक्स्ट है कि मुगल साम्राज्य के दृढ़ीकरण के दृष्टिकोण से सबसे निर्णायक युद्ध था खानवा का युद्ध। किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? तो दिल्ली से आगरा स्थानांतरित करने वाले थे शाहजहां। अकबर के युवावस्था में उसका संरक्षक था बैरम खां। नेक्स्ट आता है कि किसने ऐसे बाग बगीचे जिसमें बहता पानी हो के निर्माण की परंपरा की शुरुआत की थी? तो बाबर ने शुरुआत की थी कि वहाँ पे जो बाग बगीचे वहाँ पे बीच में से क्या जाता हो, बहता पानी हो। एक आत्मकथा है तो तुजुक ए बाबरी यानी बाबरनामा है वो क्या है, एक आत्मकथा है। राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? तो राजा बीरबल का सही नाम था महेश दास, जिन्हें हम राजा बीरबल के नाम से जानते हैं, उनका नाम था महेश दास। नेक्स्ट है कि औरंगजेब ने ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया। किस वजह से नहीं करवाया उन्होंने? क्योंकि उन्होंने अपने शासनकाल में निरंतर युद्ध करने पड़े थे, इस वजह से उन्होंने भवनों का निर्माण कम ही करवाया था। किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ था? तो औरंगजेब का। ग्रांड ट्रंक सड़क जोड़ती है तो कोलकाता व अमृतसर को। वर्ष 1526 ईस्वी में लड़ी गई पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर से कौन पराजित हुआ था? तो इब्राहिम लोदी पराजित हुए थे। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो सासाराम में स्थित है शेरशाह सूरी का मकबरा। अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो कालानौर में हुआ था अकबर का राज्याभिषेक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुरु गुरु अर्जुन देव समकालीन थे, जहांगीर के समकालीन थे गुरु अर्जुन देव। किस राजपूत वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया था? तो सिसोदिया वंश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आलमगीर से संबोधित करते थे औरंगजेब को। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सम्राट अकबर के द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? तो उनका नाम है मोहम्मद हुसैन। नेक्स्ट है कि बाबर ने पहली बार पश्चिम से कहाँ होकर भारत में प्रवेश किया था? तो पंजाब से होकर उन्होंने प्रवेश किया था। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? पंद्रह ईस्वी में। फैजी किसके दरबार में रहा? तो फैजी थे अकबर के दरबार में। किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी? तो शेरशाह के टाइम पीरियड में। किसने चौसा की लड़ाई पंद्रह में होती है चौसा की लड़ाई में हुमायूं को पराजित किया था? तो उनका नाम है शेरशाह सूरी। नेक्स्ट आता है कि हुमायूं का मकबरा कहाँ है? तो हुमायूं का मकबरा है दिल्ली में। किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया? तो दो बार शासन करने वाले थे हुमायूं। भारत में बीबी का मकबरा स्थित है औरंगाबाद में। नेक्स्ट आता है कि फतेहपुर सीकरी स्थित लाल पत्थर से निर्मित शेख सलीम चिश्ती की मकबरी को, मकबरे को किसने संगमरमर से करवाया था? तो मैं सलीम सलीम चिश्ती के मकबरे को संगमरमर से करवाया था जहांगीर ने। किस मुगल शासक को पहले आगरा में दफनाया गया, बाद में उसकी एक अफगान विधवा शव को काबुल ले गई और वहीं एक बाग में दफनाया? तो उनका नाम है बाबर। किस मुगल शासक को उपवनों उद्यानों में अत्यंत अभिरुचि के कारण उपवनों का राजकुमार मालियों का मुकुट कहा गया है? तो बाबर को कहा गया है। कौन सा पहला मुगल शासक था जिसने कुषाण साम्राज्य के पतन के बाद भारतीय साम्राज्य में काबुल व कंधार को शामिल किया? तो उनका नाम है बाबर। किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की? तो बिलग्राम का युद्ध था, उसको जीतने के बाद में शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की थी। भारतीय शासकों में से अकबर के समकालीन कौन था? तो रानी दुर्गावती। शाहजहां ने किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? तो शाहजहां ने मोती मस्जिद बनाई है आगरा में। किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर पुनः लगाया? तो जजिया नामक कर पुनः लगाया था औरंगजेब ने। अकबर के शासनकाल में अमल गुजार नामक अधिकारी कार्य था। तो अमल गुजार अधिकारी होता था, वह भू राजस्व का मूल्यांकन और संग्रह संग्रह करने का काम करता था। नेक्स्ट आता है कि शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को स्थानांतरित किया? तो पुरंदर की संधि के द्वारा। किस वर्ष वैसाखी के दिन 13 अप्रैल को गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? तो सोलह सौ निन्यानवे में। कौन सा मुगल बादशाह पहले तो अंग्रेजों का कैदी रहा और बाद में जीवन पर्यंत मराठों का पेंशन भोगी रहा? तो उनका नाम है शाह आलम सेकंड। नेक्स्ट आता है कि दक्षिण में किसके शासनकाल में मुगल साम्राज्य तमिल राज्य क्षेत्र तक फैला? तो औरंगजेब के टाइम में।
मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना हुमायूं ने कब की थी? 1555-56 ईस्वी में। मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना किस युद्ध में हुमायूं को मिली विजय के फलस्वरूप हुई? तो युद्ध का नाम था सरहिंद का युद्ध। किस मुगल बादशाह की मृत्यु दीनपनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुई थी? तो हुमायूं की मृत्यु। नेक्स्ट है कि किस मुगल बादशाह के दुर्भाग्य पर व्यंग्य करते हुए लेनपुल ने लिखा है कि वह जीवन भर ठोकरें खाता रहा और ठोकर खाकर ही उसके जीवन का अंत हुआ। तो वो कहा गया है हुमायूं के बारे में। मुगल प्रशासन में मुहतसिब था, तो मुहतसिब थे लोक आचरण अधिकारी। नेक्स्ट है कि मुगल प्रशासन में मदद ए मास इंगित करता है, तो मदद ए मास है वो विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत्त भूमि है उसको कहा गया है। नेक्स्ट है कि दास्तान ए अमीर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया गया है? तो दास्तान ए अमीर हमजा का चित्रांकन किया गया है अब्दुस समद के द्वारा। किस सुल्तान ने पहले हजरत ए आला की उपाधि अपनाई और बाद में सुल्तान की? तो उनका नाम है शेरशाह सूरी। मैसनवी जो बाबर के द्वारा मुस्लिम कानून के नियमों का संग्रह है तो वह बुया बुयाइन। औरंगजेब के द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ है दार उल इस्लाम। दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? उत्तर है शाहजहां ने। हुमायूं के द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों का तिथि अनुसार सही क्रम अंकित करें, युद्ध स्थलों के युद्ध स्थलों के नाम अंकित करें। तो दो, दौरा, चौसा और कन्नौज, बिलग्राम, सरहिंद, ये क्या है? हुमायूं के द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्ध हैं, दौरा का, चौसा का, कन्नौज का, सरहिंद। किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? तो ए एल श्रीवास्तव ने। पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया था शेरशाह ने। मयूर सिंहासन तख्त ए ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो उनका नाम है मोहम्मद शाह रंगीला। पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण था उसकी सैन्य कुशलता। जानी प्रणाली किसकी उपज थी? तो जानी प्रणाली है वो शेरशाह की उपज थी। जवाबीत का संबंध किससे था? तो जवाबीत का संबंध था राज्य को कानून से। ईरान के शाह और मुगल बादशाहों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? तो झगड़े की जड़ थी कंधार। मुमताज महल का असली नाम था अर्जुमंद बानो बेगम। किस मुगल बादशाह किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? औरंगजेब को कहा जाता है। अकबर के द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो पंचमहल का है। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर था, उनके पिता का नाम था अकबर शाह सेकंड।
अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस गृह में स्थापित किया वह था कछवाहों से। औरंगज़ेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजित किया था वे थे बीजापुर एवं गोलकुंडा। मुगल बादशाहों में किसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी? तो जहांगीर ने लिखी थी। मुगलों ने नवरोज या फिर नौरोज का त्योहार लिया पारसियों से। कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? तो राबिया उद दौरानी का मकबरा या फिर जिसे कहते हैं बीबी का मकबरा, इसे कहते हैं द्वितीय ताजमहल। किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? तो औरंगज़ेब के टाइम में। किस इतिहासकार ने अकबर के द्वारा प्रतिपादित दीन ए इलाही को एक धर्म कहा है? तो अब्दुल फजल ने। अनवार ए सुहेल ग्रंथ किसका अनुवाद है? तो ये पंचतंत्र का अनुवाद है। जहांगीर के दरवाजे में पदियों का सबसे बड़ा चित्रकार था मंसूर। किसने मुगल में ऐतिहासिक विवरण लिखा है? तो गुलबदन बेगम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि प्रसिद्ध संगत संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा स्थित है, तो ग्वालियर में है तानसेन का मकबरा। गुलबदन बेगम पुत्री थी बाबर की। मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो कहा जाता था सरकार, जिले को कहा जाता था सरकार। नेक्स्ट है कि किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगज़ेब जिम्मेदार है? तो उनका नाम है गुरु तेग बहादुर। भारत के किल भारत के मुगल शासक बनने पर जहीरुद्दीन मोहम्मद ने बाबर नाम रखा। अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद किस निर्देशन में हुआ था? और वह है तो फैजी के निर्देशन में। दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो शाहजहां ने करवाया था। किस मुसलमान विद्वानों में से हिंदी साहित्य के लिए किसका सबसे महत्वपूर्ण योगदान है? तो उनका नाम है अब्दुल रहीम खाने खाना। अकबर के द्वारा बनाई गई श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती हैं फतेहपुर सीकरी में। हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य था राणा प्रताप को अपने अधीन में लाना। मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार था दसवंत। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किसमें हिंद तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय हमें देखने को मिलता है? तो ये समन्वय देखने को मिलता है शेरशाह के मकबरे में। शेरशाह के बचपन का नाम था फरीद खां। नेक्स्ट आता है कि शेरशाह को उसके पिता हसन खान ने एक जहांगीर के प्रबंधक के रूप में नियुक्त किया था, वह जागीर थी, तो जागीर का नाम है सासाराम या फिर सहसा राम। दक्षिण बिहार के उस शासक का क्या नाम था जिसने फरीद खां को शेर खां की उपाधि दी थी, अपना वकील एवं अपने पुत्र का अतालिक नियुक्त किया था? तो उनका नाम है बहार खां नुहानी, जिसे हम लोहानी कहते हैं।
दक्षिणी बिहार का वास्तविक शासक बनकर शेर खां ने उपाधि धारण की थी हजरत ए आला की। हुमायूं और शेर खां के मध्य लड़े गए युद्ध में कौन सा युद्ध निर्णायक था जिसमें विजय के उपरांत शेर खां ने शेरशाह आलम उल आदिल की उपाधि धारण की थी? तो उनका नाम है चौसा का युद्ध। किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली में द्वितीय अफगान राज्य की स्थापना की थी? तो कन्नौज या जिसे कहा जाता है बिलग्राम का युद्ध। भारत के इतिहास के संदर्भ में अब्दुल हमीद लाहो लाहौरी का, लाहौरी कौन थे? तो अबू, अब्दुल हमीद लाहौरी है वो शाहजहाँ के शासन का एक राजकीय इतिहासकार थे। धर्मत का युद्ध किनके बीच लड़ा गया? तो धर्मत का युद्ध लड़ा गया था औरंगज़ेब और दारा शिकोह के मध्य। मुगल काल में बंदरगाहों में किसको बाबुल मक्का यानी मक्का द्वार कहा जाता था? तो सूरत को। कंधार के निकल जाने से मुगल साम्राज्य को एक बड़ा धक्का पहुँचा था, तो सामरिक महत्व के केंद्र के दृष्टिकोण से, क्योंकि वहाँ पे क्या था, कंधार क्या था, एक सामरिक महत्व का केंद्र था। इस वजह से जब ये कंधार निकल गया था मुगल साम्राज्य से, तब उनको बहुत बड़ा धक्का लगा था। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रित प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख होता था मीर बख्शी। जो मीर बख्शी था वो क्या होता था, केंद्रित प्रशासनिक तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख। नेक्स्ट है कि राजपूताना क्षेत्र के किस राज्य को जीतने में मुश्किल हुई और जब अंततः जीत मिली तो शेरशाह के मुख से अनायास यह निकल पड़ा कि अरे मैंने एक मुट्ठी भर बाजरे के पीछे हिंदुस्तान का राज्य ही गंवा दिया था, तो वो है मारवाड़ के लिए। किस अभियान के समय अचानक बारूद में विस्फोट हो जाने के कारण शेरशाह की मृत्यु हो गई? तो वो था कालिंजर अभियान के समय। शेरशाह के बारे में क्या असत्य है कि शेरशाह ने सासाराम में एक सुंदर किले का निर्माण करवाया है। शेरशाह कालीन प्रशासन में फौजदार था, तो फौजदार क्या होते थे, कोषाध्यक्ष को कहा जाता था। शेर शेरशाह कालीन प्रशासन में कानूनगो का नाम क्या था? तो भूमि संबंधी रिका के रखने वाले को कहा जाता था कानूनगो। किसने शेरशाह कालीन ग्राम प्रशासन के संदर्भ में कहा है, एक जराक्षीण मृत्यु मृत्यु मुख में पहुँचने ही वाली वृद्धा अपने सिर पर स्वर्ण आभूषणों से भरा टोकरा रखे यात्रा पर निकल पड़े, तब भी किसी चोर या लुटेरे की हिम्मत नहीं होगी कि वह बुढ़िया के पास फटक भी जाए, क्योंकि उन्हें मालूम है कि इसके लिए शेरशाह कितना बड़ा दंड दे सकता है। तो ये कहा गया है बबास खां शेरवानी ने। शेरशाह के द्वारा निर्मित सड़क व सराय अफगान साम्राज्य की धमनियां हैं, यह किसकी उक्ति है? तो यह है के आर कानूनगो की।
शेरशाह के भू राजस्व व्यवस्था के संदर्भ में क्या नहीं सही है? तो भू राजस्व की दर उपज का एक बटे छः भाग तय किया गया था। तो शेरशाह के टाइम में भू राजस्व की व्यवस्था तय नहीं की गई थी। शेरशाह ने असफरी रुपया दाम नामक नए सिक्के चलवाए व जिन धातुओं से बने होते थे वे थे सोना, चांदी और तांबे के। दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया था? तो शेरशाह के द्वारा बनवाया गया था। अमरकोट या फिर उमरकोट के राजा वीरसाल के महल में किस मुगल बादशाह का जन्म हुआ था? तो अकबर का जन्म हुआ था। हमीदा बानू बेगम थी अकबर की माता का नाम है हमीदा बानू बेगम। अकबर के संरक्षक बैरम खां का पतन कब हुआ था? 1560 ईस्वी में। नेक्स्ट है कि सूर्यवंश के हिंदू प्रधानमंत्री हेमू पहले रेवाड़ी के बाजार में नमक बेचा करता था, मगर वह बहुत प्रतिभा संपन्न था। उसने अपने जीवन में लड़ी गई 24 लड़ाइयों में से 22 को जीता था। हेमू ने इस उपलक्ष्य में विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, आगरा दिल्ली पर अधिक अधिकार करने के उपलक्ष्य में। पर्दा शासन 1560-64 के लिए जिम्मेदार अतका खेल या हरम हरम दल की सर्वप्रथम सदस्य थी माहम अनगा। अकबर ने साम्राज्य विस्तार का आरंभ किस विजय से किया था? तो मालवा विजय से किया था। स्मिथ ने अकबर के किस अभियान को ऐतिहासिक द्रुतगामी अभियान कहा है? तो गुजरात अभियान को। अकबर का सबसे अंतिम विजयी अभियान था असीरगढ़ विजय। अकबर के नवरत्न में से एक बीरबल किस अभियान के समय मारे गए थे? तो यूसुफ जाइयों के विद्रोह को दबाते समय उनकी मौत मौत हो गई थी। इतिहासकारों में किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा है? तो बंदायूनी ने। अकबर ने किसे कविराय या फिर कविराज की उपाधि दी है? तो बीरबल को दिया है कविराज की उपाधि। नेक्स्ट है कि जहांगीर के निर्देश पर किसने अब्दुल फजल की हत्या कर दी? तो जहांगीर के निर्देश पर अब्दुल फजल की हत्या की थी वीर सिंह बुंदेला ने। दहसाला बंदोबस्त किससे संबंधित है? तो दहसाला बंदोबस्त है टोडरमल से संबंधित। अकबर ने किसे कंठा भर भरणवाणी विलास की उपाधि दी है? तो कंठा भरण भरणवाणी विलास की उपाधि धारण दी गई है तानसेन को। अकबर ने दी है क्योंकि अकबर तानसेन के टाइम में, तानसेन अकबर के टाइम में थे। मुगल वंश के संदर्भ में पिता के रहते बादशाह पद प्राप्त करने का प्रथम प्रयास करने वाला शहजादा था जहांगीर। शासक बनने के बाद बारह अध्यादेश जारी करने वाला मुगल बादशाह था जहांगीर। किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगलों के हाथ से निकल गया था? तो जहांगीर के टाइम में। मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ थी? तो वे जहांगीर की उपलब्धियाँ थी। किस शासक को जहांगीर ने फर्जंद यानी पुत्र की उपाधि से सम्मानित किया था? तो बीजापुर के शासक आदिल शाह को।
मैंने अपना राज्य अपनी प्यारी बेगम के हाथों में एक प्याला शराब और एक प्याला शोरबे के लिए बेच दिया। यह किसकी उक्ति है? तो यह है जहांगीर की। जो चित्रकला के शत्रु हैं, मैं उनका शत्रु हूँ। किस मुगल बादशाह ने कहा था? तो ये कहा था जहांगीर ने। मराठा एवं अफगानों को मनसबदारी प्रथा में शामिल करने वाला प्रथम मुगल शासक था जहांगीर। जहांगीर के समय कौन सी घटना नहीं हुई थी? महावत खां का विद्रोह। शाहजहां का मूल नाम था खुर्रम। शाहजहां ने किसे मलका ए जमानी की उपाधि धारण की उपाधि दी थी? तो उनको दी थी अर्जुमंद बानो बेगम यानी मुमताज महल को मलका ए जमानी। शाहजहां ने किसे शाह इकबाल एवं शाह बुलंद की उपाधि दी थी? तो दारा शिकोह को दी थी। शाहजहां के शासनकाल के अंतिम वर्षों में हुए उत्तराधिकार के युद्धों का क्रम क्या था? तो बहादुरपुर, धर्मत, सामूगढ़, खेजुआ और देवराई ये क्रम था। दारा शिकोह एवं औरंगजेब के मध्य हुए उत्तराधिकार युद्धों में सबसे निर्णायक युद्ध कौन सा माना जाता है? तो निर्णायक युद्ध है सामूगढ़ का युद्ध। औरंगजेब ने अपने पिता को किस किले में नजरबंद कर दिया जहाँ से वह वर्ष के, वर्ष के बाद नजरबंदी की हालत में ही शाहजहां की मौत हो गई थी? तो आगरे के किले में। औरंगजेब के विरुद्ध हुए उत्तर भारत के विद्रोहों को सही क्रम क्या था? तो उत्तर भारत में जो विद्रोह हुए थे उनका सही क्रम था सबसे पहले जाट, फिर बुंदेला, फिर सतनामी, फिर सिख, ये विद्रोह हुए थे। किस जाट नेता ने बादशाह अकबर के मकबरे यानी सिकंदरा को हानि पहुंचाई तथा अकबर की कब्र को खोदकर उसकी हड्डियों को जला दिया? तो उनका नाम है राजा राम। साकी मुस्तैद खां की रचना मासिर ए आलमगीरी को किसने मुगल राज्य का गजेटियर की संज्ञा दी है? तो मुगल राज्य की गजेटियर की संज्ञा दी है जदुनाथ सरकार ने। जिस प्रकार स्पेन के फोड़ों ने नेपोलियन को बर्बाद किया, उसी प्रकार दक्कन के फोड़ों ने औरंगजेब को। यह उक्ति किस इतिहासकार की है? तो जदुनाथ सरकार ने ये लिखी है। किस मुगल बादशाह को उसकी प्रजा शाही वेश में एक दरवेश यानी फकीर कहती थी? तो औरंगजेब को। किसने अकबर को जिल ए इलाही, खुदा की परछाई एवं फर ए हिंदी, खुदा से निकलने वाली रोशनी का है? तो ये कहा है अब्दुल फजल ने। दीवान ए वजीरात ए कल नामक नए पद की स्थापना किसने की थी? तो अकबर ने की थी। अकबर के समय मुगलों यानी सूबों प्रांतों की संख्या पंद्रह थी और औरंगजेब के समय बढ़कर हो गई थी इक्कीस। अंतिम रूप से जजिया समाप्त जजिया कर समाप्त करने वाला मुगल बादशाह था मोहम्मद शाह रंगीला। हस्तांतरण के लिए आरक्षित भूमि को मुगल काल में क्या कहा जाता था? तो के उसे कहा जाता था पेबाकी या फिर पायवाकी।
मुगलकालीन मनसबदारी व्यवस्था में जात एवं सवार बोधक था। तो जात और सवार मनसबदार के पद एवं उसके सैनिक दायित्वों को कहा जाता था जात और सवार। मनसबदारी व्यवस्था में दो अस्पा सिंह अस्पा का प्रचलन किसने किया? तो दो अस्पा सिंह अस्पा का प्रचलन किया था जहांगीर ने। मनसबदारी व्यवस्था में महाना जागीरों के प्रचलन का श्रेय था शाहजहां। जागीरदारी संकट सर्वप्रथम किस मुगल बादशाह के शासनकाल में उत्पन्न हुआ था? तो औरंगज़ेब के टाइम में उत्पन्न हुआ था। मुगल स्थापत्य कला के संदर्भ में पेट्रा ड्यूरा का अर्थ क्या होता था? तो पेट्रा ड्यूरा का अर्थ था संगमरमर के पत्थर पर जवाहरात से जड़ी गई जड़ावट। भारत में चार बाग शैली का प्रथम मकबरा है हुमायूं का मकबरा। पेटा डूरा का आरंभ किसने करवाया था? जहांगीर ने करवाया था। वह कौन सी पहली इमारत थी जिसका निर्माण पूर्ण रूप संगमरमर से हुआ था और जिसमें पिटा डोरा का प्रयोग हुआ है? तो वह एतमादुद्दौला का मकबरा। किस शासक का काल संगमरमर का काल कहलाता है? तो शाहजहां का काल। जहांगीर ने किस चित्रकार को फारस के शाह एवं उसके अमीरों का छवि चित्र बनाने के लिए फारस यानी ईरान भेजा? तो उनका नाम है बिशन दास। औरंगज़ेब कालीन ऐतिहासिक ग्रंथ नुस्खा ए दिलकुशा के रचनाकार थे भीमसेन सक्सेना कायस्थ। अकबरनामा किसने लिखा? तो अकबरनामा लिखा था अबुल फजल ने। एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया? तो नूरजहां ने बनवाया था। राजपुताना के राज्यों में से किस एक ने अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की थी? तो मेवाड़ ने अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की थी। किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की थी? तो शेरशाह ने। नेक्स्ट आता है कि मुगल सम्राट औरंगज़ेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो वीणा बजाते थे। जहांगीर को कहाँ दफनाया गया था? तो जहांगीर को दफनाया गया था लाहौर में। वह प्रसिद्ध जैन आचार्य कौन थे जिनको अकबर ने बहुत सम्मानित किया था? तो उनका नाम है हरि विजय सूरी। लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का कौन बादशाह था? तो अकबर थे। शाहजहां के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया था? तो पीटर मुंडी। अकबर ने दीन इलाही वर्ष पंद्रह में प्रारंभ किया था। इनमें से कौन अकबर के दरबार में चित्रकार नहीं थे? तो कल्याण दास। बाबर ने सर्वप्रथम बादशाह की पदवी धारण की थी काबुल में। नेक्स्ट आता है अपना क्वेश्चन कि शाहजहां के शासनकाल का राजकवि था कलीम। शाहजहां ने किसे शाह इकबाल एवं शाह बुलंद की उपाधि दी थी? तो दारा शिकोह को दी थी। शाहजहां के शासनकाल के अंतिम वर्षों में हुए उत्तराधिकारी के युद्धों का क्रम क्या था? तो पहले था बहादुरपुर धर्मत का युद्ध, सामगुड़ा, खजुआ और देवराई, ये थे बहादुरपुर, धर्मत, सामूगढ़, खजुआ और देवराई। ये था उत्तराधिकारी के युद्धों का क्रम। दारा शिकोह एवं औरंगज़ेब के मध्य हुए उत्तराधिकारी युद्धों में सबसे निर्णायक युद्ध कौन सा माना जाता है? तो वो माना जाता है सामूगढ़ का युद्ध। ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे मुगल काल से। Okay, thank you for watching my video.